नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट मैं हूँ अभिसेक मिस्रा आने वाले दिनों में बिहार की सियासी तस्वीर कैसी हो सकती है इसके संकेत मिलने लगे हैं चुनावी साल की सुरुवात में ये लगा कि बिहार में महागट बंधन में ही सिर्फ घमासान है लेकिन वक्त बिक्ता गया कुछ महीने बीते तो ये साफ हो गया कि NDA में भी सब कुछ ठीक नहीं है चिराग पासवान आरपार के मूड में है और चिराग पासवान ने पहले अपने कुछ बयानों से संकेत दिये और फिर उन संकेतों को और बड़े बयानों से मजबूत कर दिया कि वे इ पक्तेवर में हैं सीम नितीश कुमार से उनकी ठनी हुई है बिहार का राजिति घटना क्रम इन दिनों कुछ ऐसा है कि चिराग पासवान है तो जेडियू बीजेपी के सहयोगी लेकिन अक्सर विपक्ष के साथ खड़े नजर आते हैं और चिराग पासवान को भी आर जेड पासवान है यों में बिहार का राजितिक समीकरण बदलने वाला है ये सवाल ये खबरे लगातार आ रही है क्योंकि बयान सामने आ रहे हैं चिराग पासवान ने सराबंदी को लेकर सीम नितीश कुमार पर निसाना सादा था सराबंदी पर सवाल उठाए थे और उसके का समर्थन किया है सिवानन तीवारी ने कहा है कि परिदेश में चुनाओ नहीं कराने के साथ-साथ सराबंदी पर भी चिराग पासवान ने जो सवाल खड़ा किया है वो बहुत ही वाजिब है राज्यमें सराबंदी के सच से कौन खागत नहीं है سरकार ने पहले गाउं-ग अब जब सराबंदी को लेकर और चुनाओ नहीं कराने को लेकर उन्होंने अपना स्टेंड किलियर किया सराबंदी को लेकर सीयम नितिस कुमार पर निसाना साधा, चुनाओ को लेकर वो साब तोर पर ये कर रहे हैं कि चुनाओ टलना चाहिए, इन परिश्थितियों में चुनाओ नहीं हो सकता चिराग के इन दोनों बयानों का RJD ने समर्थन किया है RJD के कदावर नेता सिवानन तिवाली ने न सिर्फ चिराग पासवान के बयान का समर्थन किया है बलकि सियम नितिस कुमार पर निशाना भी साधा है तो इस खबर में इतना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ सेयर करें हमारी यूट्यूग चैनल को सबस्क्राइब करें वेल आइकन जरू दवा दे ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुँचे प्यार समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद